मेरे घर पहुंचने से पहले मेरी माँ खाना बना चुकी थी। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए हम इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों, इस तरह के सेंटेंस में बीते हुए समय में दो कार्य समाप्त हुआ था। जैसे कि इस सेंटेंस में देखिए, मेरा घर पहुंचना और खाना बनाना, इसमें दो काम हुआ है। तो ऐसे सेंटेंस pastperfecttense के सेंटेंस होते हैं और ऐसे सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम होता है कि जो काम पहले हुआ है उसे हम pastperfecttense के नियम से ट्रांसलेट करते हैं और जो काम उसके बाद समाप्त हुआ था उसे हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस के नियम से ट्रांसलेट करते हैं। तो इसमें पहले क्या हुआ है, पहले मेरी माँ खाना बना चुकी थी। तो इसमें सेंटेंस हम पहले लिखेंगे, इस तरफ से सेंटेंस को ट्रांसलेट करना शुरू करते हैं। तो पहले हम ट्रांसलेट करेंगे मेरी माँ खाना बना चुकी थी और ये पहले हुआ है तो इसे हम pastperfecttense के नियम से ट्रांसलेट करेंगे, यानी पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हैड, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये हो जाएगा my mother had cooked food. उसके बाद पहले की मीनिंग लिखेंगे बिफोर, उसके बाद मेरे घर पहुंचने की इंग्लिश हम लिखेंगे पास्ट इंडिफिनिट टेंस में। तो पहुंचना को इंग्लिश में रीच कहते हैं, रीच का सेकेंड फॉर्म होता है रीच्ड। मेरे घर पहुंचने से की इंग्लिश यहाँ पे है I reached home. मेरे घर पहुंचने से पहले मेरी माँ खाना बना चुकी थी, इसकी इंग्लिश होती है my mother had cooked food before I reached home.